यह हमारा सेक्रिंड लेक्चर है टैटिनेटस है नॉर्मल के उपर तो सेक्रिंड लेक्चर में क्या है वेश्चन नमबर 3 पे पहुंचते हैं क्वेश्चन नमबर 3 क्या है the normal, the normal, to a given curve, is parallel to, parallel to, x-axis, if, number 1, dy by dx, is equal to 0, number 2, dy by dx is equal to 1, number 3, dx by dy equal to 0, number 4, dx by dy equal to 1, तो ये कुछ होफसस लिए है हमें, तो इसको solve कैसे करोगे, देखो हमें क्या दे रखा है, जो ये x-axis है, ये x-axis है, ये normal है, तो normal किसके parallel है, x-axis के, तो सिधी सी बात है, tangent क्या होगी, tangent, tangent तो perpendicular होगी, x-axis के, ये tangent है, अगर tangent perpendicular होगी, x-axis के, तो dy by dx कितना आएगा, plus minus infinity, तो dy by dy कितना आएगा, 0, तो कौन सा answer आएगा आएगा अपका third, ठीक है, अब कुछ numerical हो रहे हैं, जैसे question number 4 है, क्या कहता है question number 4, इफ दा, tangent, टू दा करव, tangent टू दा करव, करव हमें दे रखा है ये, x-y, product में है, plus ax, plus by, equal to 0, at, point का नाम है, 1,1, each, inclined, inclined, at, an, angle, कितना angle inclined है, tan inverse 2, with, x-axis, tan, number 1, a ब्राबर है 1 होगा, b ब्राबर है 2 होगा, second option, a ब्राबर है 1 होगा, b ब्राबर है, minus 2 होगा, third option, a ब्राबर है minus 1 होगा, b ब्राबर है 2 होगा, last option, a ब्राबर है minus 1 होगा, b ब्राबर है minus 2 होगा, तो हम इसको solve करना साथते हैं तो इसका solution नहीं कैसे बनेगा अब tangent है inclined कर रही है 45 पर इस point पर तो यह point इस curve के उपर है satisfy करेगा x की जगा 1, y की जगा 1 आएगा a plus b ब्राबर 0 तो अगर मैं इसको solve करूँ तो a plus b आएगा minus 1 equation बनेगी 1 अब slope of tangent निकालो slope of tangent क्या होती है dy by dx x like as y dash y like as x का 1 a b y dash equal to 0 ठीक है slope की इसके बराबर रही है slope आई अब पहले y dash की बेले निकालो तो यहां से y dash की इतना आएगा point पुट करो x की जगह 1 है तो y dash y की जगह 1 है a y dash की y की जगह b into y dash equal to 0 तो 1 plus b y dash equal to minus 1 plus a आएगा तो y dash की value कितनी आएगी minus 1 plus a upon 1 plus b और y dash की स्राबर है 10 inverse 2 के बराबर ठीक है क्योंकि इसने जो angle दिया है कितना दिया है वो 10 inverse 2 दिया है जो theta theta कितना दिया हुआ है 10 inverse 2 तो tangent theta कितना होजेगा 2 तो slope कितनी आजेगी 2 2 आजेगी तो solve करेंगे तो कितना आएगा minus 1 plus a 2 plus 2 b यहां से कितना मिलेगा a minus 2 b equal to 1 यह मिलजेगी equation number 2 ठीक है क्योंकि हमें वो दे रखा है ना इसमें हमें वो दे रखा है sorry यह मिलेगी 3 क्योंकि हमें theta दे रखा है 10 inverse 2 तो 10 theta होजेगा 2 यह slope आएगी और slope क्या होती है y dash तो यह y dash की value है dy by dx की value है तो यह 2 रखी तो a minus 2 b 3 तो अब हमारे पास है दो equation है एक तो a plus b 1 है और दूसरी equation कितनी है a minus 2 b equal to 3 अब आप क्या करो दुनलों को add कर दो sorry subtract कर दो subtract करो तो minus plus minus है ना तो 3 b equation हमारी क्या बनी है equation हमारी बनी है a plus 2 b बनी है यह a plus 2 b बनी है यह minus कर दो minus करेंगे तो क्या बनेगा minus b a plus 2 b equal to minus 3 minus 3 करेंगे तो यह plus बन जाएगा गलती कर रहा हूं मैं कुछ हाँ तो minus b बनेगा 2 b बन जाएगा minus 2 b की values में रख दो a minus 2 equal to minus 1 a आजेगा 1 तो क्या आएगा a 1 b minus 2 तो कौन सा option है हमारा right होगा second option second option right हो जाएगा ठीक है तो second option आजाएगा अब हम कुछ और questions में बढ़ते हैं जैसे question number 5 है question number 5 हमें क्या कहता है दा पॉइंट दा पॉइंट दा पॉइंट ओन दा करव ओन दा करव करव क्या है y square equal to x आगे है वेर वेर tangent makes 45 degree angle angle with x-axis that each each है पहले च्वाइस है कहता है वो पॉइंट होगा हमारा 1 by 2,1 by 4 दूसरा है वो पॉइंट होगा हमारा 1 by 4,1 by 2 तीसरा है वो पॉइंट होगा हमारा 4,2 चोथा है वो पॉइंट होगा हमारा 1,1 तो स्लोप ओफ क्या होगी स्लोप ऑफ टैंजेंट टैंजेंट 45 डिगरी बंद वन होगी स्लोप यारी के डी वाइब डी एक्स की वैल्ली वन होगी तो अब यहां से आप डी वाइब डी एक्स निकालो तो क्या बनेगा 2Y डी वाइब डी एक्स एक्वल टू 1 तो डी वाइब डी एक्स की वैल्ली आएगी 1 अपॉन 2Y यह वैल्ली यहां रख दो तो 1 अपॉन 2Y तो Y की वैल्ली कितनी आजेगी half तो y half मिल गया y की value यहां put कर दो x की value कितनी आएगी 1 by 2 का square तो x की value कितनी मिल गी हमें 1 by 4 तो point क्या मिला पहले x लिखा जाता है फिर y तो 1 by 4, 1 by 2 हमें कौन सा option सही मिलेगा second अब एक question की तरफ over move करते है question number है 6 question 6 हमें क्या कहता है the point the point on the curve the point on the curve curve है मेरा y equal to 12x minus x square where where the tangent where the tangent is parallel to x axis is first choice कहता है 0-0 second choice कहता है 2,16 third choice कहता है 3,9 fourth choice कहता है none of each none of each ठीक है ठीक है तेको tangent है हमारी किस के parallel है x-axis के है तो ये situation है tangent एक line होती है जो parallel to x-axis है ये tangent है अगर tangent parallel to x-axis हो तो क्या होता है dy by dx ते 0 होता है तो पहले हम क्या निकालेंगे dy by dx निकालेंगे और उसको किस के राब रख देंगे 0 के राब रख देंगे ठीक है ना तो कितना बनेगा dy by dx इसका 12 minus 2x equal to 0 तो x का value आगा 6 अब x का value यहाँ put कर दो तो y का value आएगा 72 minus 36 36 आएगा तो point होता है x,y 6,36 आजएगा मतलब आपकी ये 4-24 आएगी इसमें इस कड़ी में हम एक question और ले लेते हैं next जो question है हमारा ये है the slope the slope of the tangent of the tangent to the curve to the curve क्या दे रखिया है x equal to t square plus 3t minus 8 comma y equal to 2t square minus 2t minus 5 at the point point दे रखिया है मुझे 2 comma minus 1 is पहली च्वाइस है 22 बटे 7 दूसरी च्वाइस है 6 बटा 7 तीसरी च्वाइस है minus 6 च्वाइस है minus 1 थीक है तो ये ये question है मेरा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हम निकालेंगे t की value जो कि slope क्या होती है tangent की dy by dx होती है slope होती है dy by dx ठीक है जो कि क्या होती है dy by dt upon dx by dt तो dy by dt तो मुझे पता है कितना आएगा 40 minus 2 dx by dt पता है 2t plus 3 अगर t की value मिल जाए मेरा काम बन जाएगा तो x की value क्या दे रखी है 2 तो t square plus 3t minus 8 2 के बराबर है y कमान के दे रखा है minus 1 जो कि 2t square minus 2t minus 5 है तो उपरवाड़ी समी करन को 2 से multiply कर दो तो 2 से multiply करोंगे तो कितना आएगा 4 equal to 2t square plus 60 minus 16 फिर क्या करो minus कर दो ये plus हो जाएगा 5 ये minus हो जाएगा कट जेगा ये plus हो जाएगा ये हो जाएगा 8t और ये plus हो जाएगा क्या जेगा minus 11 तो 8t बराबर आगया 16 t आगया 2 अब टी का मानी यहां रख दो तो स्लोप कितनी आजाएगी चार दूनी आठ माइनस दो दो दूनी चार प्लस तीन छे बटे में साथ तो कौन सा ओफसन हमारा सही होगा सैकंड ओफसन हमारा सही हो जाएगा ठीक है तो हम इस तरह से कौशनों को करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे क्योंकि पैरामेट्रिक फॉर्म दे रखी थी यह अब एक कौशन ओर लो कौशन है तही कौशन क्या दे रखा है फोर दा करव एट्थ कौशन क्या दे रखा है कहता है 4 दा करव हमें कोई करव दे रखा है क्या दे रखा है x is equal to 3 cos theta y is equal to 3 sin theta ठीक है और theta की value किसी से बीच में दे रखी है 0 और πाई के बीच में दे रखी है the tangent कहता है the tangent कहता है parallel to the x-axis where where theta is equal to पाली च्वाइ दे रखी है पाई दूसरी च्वाइ दे रखी है 0 तीसरी च्वाइ दे रखी है पाई बाई 3 और चोथी च्वाइ दे रखी है पाई बाई 2 तो ऐसे कुछनों कैसे solve करें दूसरी पाई दे रखी है इसका मतलब है दी वाइ बाई दी थीटा को जीरो ना पड़ेगा दी वाइ बाई दी थीटा जीरो कब होता है थी कोस थीटा जीरो थीटा को यहां पर कोस थीटा जीरो होगा थीटा कितना होगा 90 डिगरी पाई बाई टू तो कौन सी option आजाएगी मेरी चौती option आजाएगी ठीक है हम बिलकुल सिंपल चल रहे हैं कुछ भी नहीं कर रहे हैं इसमें ठीक है ना हमने मतलब कोई नई चीज नहीं किया यहां पर जस्टाइड डैफिनेशन का यूज किया हुआ है एक और कॉस्चन पर बढ़ते हैं जो एक और कॉस्चन है क्या है दो पॉइंट दो पॉइंट अनदा कर आव तप उंदा कर आव-डर करो क्या है यह एक समाइनस वान कॉमा इंटु में एक समाइनस टू यह का रहा है मैं ठीक है यह कर व गीवन आडिसा कर आव अगर मैं इस करो की बात करूँ यह करो किसी राबर है x2-3x2 के बराबर है अगर मैं इसको solve करूँ ठीक है At which At which At which The tangent The tangent Makes An angle Of 135 degree With the With the Positive Positive Direction Of X-Axis Hatch Coordinates Coordinates जो first choice है वो यह है कि 1,0 जो second choice है वो है 0,1 और जो third choice है वो है minus 1,0 और जो last choice है वो है 0, minus 1 ठीक है तो हम इसका solution चाहते हैं तो जो angle बना रही है 135 का बना रही है तो slope कितनी बनेगी Tangent 135 Tangent 90 plus 45 ठीक है कितना होता है negative होता है minus 1 होगा ठीक है minus 1 होता है और slope किसके राबर है dy by ds के राबर है तो dy by ds कितना आएगा 2x minus 3 तो 2x इसरब राजेगा 2 के x कितना आजेगा 1 के तो x1 आया यहां रखतो y कितना आजेगा 0 point क्या होता है x,y तो 1,0 आजाएगा आपका जो first choice हो सही हो जाएगी देखिए आके चलते है question number 10, question number 10 क्या कहना चाहता है कहता है if the normal कहता है if the normal to the curve curve क्या बोल रहा है वो y is equal to fx at the point at the point point layer I have 3,4 makes an angle makes an angle 3 pi by 4 with the with the positive direction of x-axis then कहता है f-3 कितना होगा ये question है first choice है first choice है कहता है minus 1 second choice है second choice है second choice है कितनी minus 3 by 4 third choice है third choice है कितनी minus 4 by 3 और लास्ट चुआएस है 1 कहते है normal to the curve इस point पर इतना angle मना रही है positive direction of x-axis साथ तो f-3 कितना होगा slope of normal कितनी होती है minus 1 upon slope of tangent slope of tangent होती है derivative इसका मतलब y-dash मतलब f-dash x हो जाएगी कितना है tangent of 3 by 4 x of 3 by 3 minus 1 तो f-dash x की value कितनी है आएगी तो after solving f-dash x की value 1 आएगी मुझे निकालनी है f-dash 3 की value x की जाहिए 3 पूट करेंगे वही बन आएगा क्योंकि f-dash x1 है x की जाहिए कुछ मर्जी पूट कर लो बन आएगा तो कौन सी choice हो जाएगी force choice हो जाएगी तो force choice is the right choice हम और आगे बढ़ते है देखिए क्या question आगे तो कि इसमें जो सारी type पे cover हो जाएगी question number 11 कहता है the point bracket में word यूज़ कर रहा है points किसके उपर ओन दा करव करव क्या है y cube plus 3x square equal to 12y where where the tangent is vertical the tangent is vertical vertical होती है लंब हुआत 90 degree is slash r पहला option है plus minus 4 by root 3 comma minus 2 तो दूसरा option है plus minus root 5 by 3 और 1 तीसरा option है 0,0 और चोथा option है plus minus 4 by root 3 comma 2 तो यह हमें कुछ options ले रखे है ठीक है हमें इसी के coding चलना है definition क्या है tangent is vertical जब tangent vertical होती है तो d y by d x कितना होता है d y by d x not defined होता है ठीक है ना देखो जब 90 degree हो तो d y by d x क्या होगा not defined होगा या आप यह भी कह सकते हैं जो d x by d y हो क्या होगा 0 होगा यानि के d x by d y 0 होगा तो यहां से d x by d y निकालो 3 y square plus 6 x d x by d y equal to 12 तो d x by d y की value आएगी 12 minus 3 y square upon 6 x और यह किस के रवाबर है 0 के रवाबर है तो 12 equal to 3 y square तो y square equal to 4 तो y square equal to 4 आएगा तो y की value की आएगी plus minus 2 आएगी तो y की value 2 आएगी और y की value है minus 2 आएगी इसमें रखो जब 2 रखेंगे y की value 8 plus 3 x square equal to 2 y 12 दूनी कितने बनेगी 24 तो 3 x square बनेगा 24 मेर से बारांगे 16 x square बनेगा 16 बटे 3 तो x बनेगा plus minus 4 by root 3 ठीक है एक तो आगया fourth ठीक है जब y की value minus 2 लेते हो तो minus 8 plus 3 x square minus 2 लेते हो minus 24 तो x square minus 24 minus 2 बटे 3 x से plus minus minus 2 बटे 3 root ये नहीं आएगी क्यों complex root आएगा तो सिर्फ fourth चुआएसाब की सही हो जाएगी ठीक है तो हम इस तरह से question करते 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 बढ़ते जाएंगे अब question number 12 पे आते हम तो question number 12 कैसे solo होगा क्या कहता है if the slope of the curve curve क्या ले रहा है वो y is equal to a x upon b minus x at the point point जो ले रहा है वो 1,1 is 2 2 ले रहा है then पहली चुआएस कहता है a 1 होगा b minus 2 होगा दूसरी चुआएस a minus 1 होगा b 2 होगा तीसरी चुआएस a 1 होगा b 2 होगा 24 चुआएस none of these होगा ठीक है मैं इसको solve करना चाहता हूँ तो solve कैसे करूँगा मैं solution देखो पहली बात तो यह point है इसको satisfy करेगा 1 equal to a और b minus 1 है ना तो यहां से solve करूँगा तो क्या आएगा b minus 1 equal to a तो यहां से solve करूँगा तो कितना आएगा a minus b equal to minus 1 equation 1 बनेगी ठीक है एक तो यह बात बनेगी आपकी और दूसरी बात अब slope निकाल लो slope क्या होती है derivative derivative कितना होगा इसका dy by dx निकालना ज़रा b minus x का square b minus x like as a x का a minus a x like as और इसका minus 1 ठीक है और अब point put कर दो b minus 1 into a minus plus a upon b minus 1 का square किसके बराबर है यह 2 के बराबर तो क्या आएगा b upon b minus 1 का square equal to 2 यही आएगा ना और साथ में a b है मैंने गलती कर दी साथ में a b है a b upon b minus 1 का square equal to 2 और यहां से value क्या है a upon b minus 1 की value 1 है इसमें यूज कर दो तो मैं इसको जब बरेक करूँगा a upon b minus 1 b upon b minus 1 इसको बरेक कर सकता हूँ मैं ऐसे 2 है तो a upon b minus 1 की value 1 है 1 b b minus 1 equal to 2 जब मैं इसको solve करूँगा तो क्या आएगा b equal to 2 b minus 2 तो b equal to आजएगा 2 तो b की value तो आगी 2 अब a की value निकालना चाता हूँ यहां put कर दो a की value आजएगी 1 तो b की 2 a की 1 third option आजाएगा हमारा ठीक है तो हम ऐसे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे तो अपने आप ही हमारे अंसरा आते रहेंगे अब एक question और देखिए तो इस तरह के question हमारे पास है ना इस कड़ी में बहुत सारे दे रखे है तो हम उनको solve करते जाएंगे ठीक है जैसे एक question और लेता हूँ आँँ मैं different type का यह question है दाक करव करव क्या दे रखे है y minus e की x y plus x equal to 0 है जे है जे vertical इसके पास एक वर्टिकल टैंजेंट है इसके उपर है at the point point कहता है 1,1 है दूसरा at no point है तीसरा 0,1 है चोथा 1,0 है तो यह चार option है ठीक है क्या कर रहा है वर्टिकल टैंजेंट है वर्टिकल टैंजेंट का मतलब क्या है वर्टिकल टैंजेंट का जो dxy dy क्या 0 है dxy dy 0 है तो पहले हम dxy dy निकाल लेंगे तो dxy dy कैसे निकलेगा इसका यहां derivative करो y के respect में 1 आएगा minus e की x y आएगा फिर x y का x dxy dy आएगा y आएगा ठीक है फिर x like as y का बनाएगा y के respect में कर रहे हैं dxy dy आएगा is equal to 0 लेना है तो मैं dxy dy की value निकालना चाथता हूँ तो dxy dy की value कैसे निकाल लोगे आप solve करवागे तो क्या होगा 1 minus y e की x y dxy dy minus x e की x y dxy dy equal to 0 परे ले जाओ सब को तो कितना आएगा dxy dy की value अगर मैं इसको solve करूँ तो x e की x y minus 1 upon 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 में आएगा 1 minus y e की x y ये क्या होना चाहिए 0 यानि के x e की x y minus 1 है किसके राब रोना चाहिए 0 के बराबर तो अब मैंने देखना है कि इसको कौन सा point satisfy करेगा किस point पे 0 होगी ये 1,0 इसको satisfy कर रहा है तो 1,0 इसको satisfy कर रहा है मुस्किल था लेकिन इस वे से point निकालना असान हो गया है ठीक है तो इस तरह से आप निकाल सकते हो और भी question है मैं बस different different question लेके चल रहा हूं जो question repeated है में वो लेके नहीं चल रहा हूं उन question को आप खुड try कर सकते हो क्या कहता है question कहता है the angle the angle between the tangents the tangents to the curve to the curve curve क्या है y equal to x square minus 5x plus 6 at the point at the point 2,0 and 3,0 is पहली च्वाइस है 5 by 3 दूसरी च्वाइस है 5 by 2 तीसरी च्वाइस है 5 by 6 चोथी च्वाइस है 5 by 4 solution करो तो दूसरी च्वाइस कितना आएगा 2x minus 5 slope पहले किसमे निकालो 2,0 पर minus 1 आएगी यहाँ 2,0 पुट करो तो दूसरी च्वाइस माइस पांच minus 1 आएगी फिर दूसरे पॉइंट पर slope 3 पर 1 आएगी और slope का product यहाँ minus 1 है पर पैंडी कुलर है 5 by 2 अंसर आजाएगा ठीक है कई बार हमें है हिसाब है वो directly लगाना पड़ता है direct बिलकुल ठीक है आगे बढ़ते हैं तो आप इस तरह से यह कुछ question है try कर लिजिएगा तो फिर मैं next lecture continue करता हूँ